Hello student, how are you? I hope आप सभी ठीक होंगे। तो आज से हम class seven C B S E R S Aggarwal exercise seven A आपके सामने लेकर हाजिर है। ओके बेटा, देखिए क्या कह रहा है। कहता है solve the following equations, check your result in each case. ठीक है, कह रहा है आपको जितनी भी इक्वेशन दी है इसको सॉल्व करना है और जब आप सॉल्व कर लेंगे तो उसको वेरीफाई भी करना है। ठीक है, सॉल्व करना आसान है। मैं आपको इस चैप्टर की झलक प्रीवियस चैप्टर में भी कई पार्ट में दे चुका हूं। ठीक है, तो वो तो आप कर लोगे, मैं बता दूंगा, लेकिन इसको वेरीफाई करना है वो थोड़ा सा आपका लेंथी पार्ट है, उसके लिए आप समझेंगे क्या, क्या करना है, कैसे करना है। ठीक है, इस चैप्टर का नाम है linear equation in one variable. क्या नाम है बेटा? Linear equation in one variable. समझिएगा थोड़ा सा क्या है चैप्टर के में। इस चैप्टर का नाम क्या है? अभी मैंने बोला linear equation in one variable. ठीक है, देखो सबका मतलब लिखते चलो, उसके बाद मैं बताऊंगा आपको। ठीक है, लीनियर का मतलब होता है वन, वन यानी जिसकी डिग्री वन होगी। डिग्री कितनी होनी चाहिए? वन होनी चाहिए। अच्छा, डिग्री किसकी होगी? वेरिएबल की। तो डिग्री ऑफ वेरिएबल यहां पे क्या होना चाहिए? वन होना चाहिए। ठीक है, इक्वेशन आप जानते ही हो, इक्वेशन कह लो या एक्सप्रेशन कह लो। ठीक है, इक्वेशन किसे कहते हैं? जहां पे आपका वेरिएबल प्लस ऑपरेटर और प्लस कांस्टेंट मिल जाए, उसको आप क्या कहते हैं? इक्वेशन कहते हैं। वेरिएबल जानते हो, वेरिएबल कहते हैं अननोन वैल्यूज को। किसको? अननोन वैल्यूज को, जिसकी वैल्यू हमें ना पता हो। For example X, Y, Z या ए, बी, सी एटसेट्रा, ये सारे क्या हैं? यानी जो अल्फाबेट आपके लिखे होंगे इंग्लिश के, उसको आप क्या कहेंगे? वेरिएबल कहेंगे। क्लियर है? समझ में आया? ऑपरेटर कहते हैं बेटा साइन को, जो आपका साइन लगा होता है, जैसे कि प्लस, माइनस, मल्टीप्लाई, डिवाइड और एटसेट्रा। इसके अलावा भी कई साइन होते हैं। ठीक है, कांस्टेंट कहते हैं आपके नंबर्स को, मैथमेटिकल नंबर को आप क्या कहते हैं? कांस्टेंट कहते हैं। मैथमेटिकल नंबर को आप क्या कहते हैं? कांस्टेंट कहते हैं।
ठीक है ना? तो जहाँ पर variable plus operator plus constant का ग्रुप आपको दिखाई देगा, वही आपका क्या कहलाएगा? इक्वेशन कहलाएगा। और अगर उसमें वेरिएबल की डिग्री वन है तो उसको कहेंगे लीनियर इक्वेशन। ठीक है, समझ में आया? फॉर एग्जांपल देख लो, फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पे लिखा है three x plus seven is equal to nine, तो क्या ये लीनियर इक्वेशन है? चेक करते हैं, पहले ये इक्वेशन है या नहीं, ये चेक करते हैं। इक्वेशन में क्या क्या चीज होनी चाहिए? सर वेरिएबल होना चाहिए, ऑपरेटर होना चाहिए और कांस्टेंट होना चाहिए। देखते हैं, x आपका वेरिएबल है प्लस और ये इक्वल टू का साइन आपका ऑपरेटर है, थ्री सेवन नाइन क्या है आपका कांस्टेंट है, यानी ये आपका लीनियर इक्वेशन है। ठीक है, अच्छा सिर्फ इक्वेशन है, लीनियर नहीं, लीनियर अभी चेक करेंगे। ये आपका इक्वेशन है, इसको हम इक्वेशन कह सकते हैं। क्या लीनियर है? लीनियर के लिए क्या चेक करते हैं बेटा? वेरिएबल की जो पावर है या वेरिएबल की जो डिग्री है वो वन होनी चाहिए। वेरिएबल यहाँ पे क्या है? एक्स है, एक्स की डिग्री क्या है? वन है। कुछ नहीं लिखा है तो बाय डिफॉल्ट क्या है? वन है। तो इसको आप कहेंगे कि ये क्या है? Linear equation in one variable है। ये जो आपकी इक्वेशन लिखी है three x plus seven is equal to nine, ये है आपकी linear equation in one variable. अगर मैं इसी को ऐसे लिख दूं थ्री एक्स की power two plus seven x plus four is equal to zero, क्या अब ये linear equation in one variable है? बिल्कुल नहीं है। ये आपकी इक्वेशन तो है, इक्वेशन में क्या क्या आता है आपका? वेरिएबल भी है दो ठो, एक एक्स स्क्वायर एक एक्स है, ऑपरेटर भी है दो ठो प्लस है एक इक्वल टू है, कांस्टेंट भी है थ्री सेवन फोर और जीरो। ये इक्वेशन तो है लेकिन लीनियर इक्वेशन नहीं है। लीनियर इक्वेशन क्यों नहीं है? क्योंकि वेरिएबल की यहाँ हाईएस्ट पावर कितनी है? टू है। वेरिएबल की पावर वन भी है लेकिन वेरिएबल की हाईएस्ट पावर कितनी है? टू है। तो इस वजह से ये इक्वेशन है, सिर्फ लीनियर इक्वेशन नहीं है। जहाँ पर वेरिएबल की हाईएस्ट पावर वन होगी इसको आप कहेंगे लीनियर इक्वेशन, और जहाँ पर वेरिएबल की हाईएस्ट पावर वन नहीं होगी उसको आप लीनियर इक्वेशन नहीं कह सकते हैं। समझ में आया थोड़ा बहुत भी अच्छे से? ठीक है, तो ये था आपका linear equation in one variable का मतलब कि चैप्टर का नाम क्या है, उससे हम क्या सीखेंगे। अब हमें कुछ नहीं करना है इस एक्सरसाइज में, सिर्फ और सिर्फ आपको वेरिएबल की वैल्यू पता करनी रहेगी। लीनियर इक्वेशन सारे होंगे इसमें, जहां नहीं होंगे आप समझ जाओगे, पावर टू रहेगी, थ्री रहेगी, या फ्रैक्शन में रहेगी, या माइनस में रहेगी, इस तरीके की। ठीक है, चलिए इसको सॉल्व करते हैं। ठीक है, और आपको वेरीफाई भी करना है। वेरीफाई कैसे करते हैं मैं आपको बताता हूं अभी। चलिए, जैसे क्या दिया है, पहला दिया है three x minus five is equal to zero, ये चीज आपको गिवन है। क्लियर है बेटा? देखो कैसे करोगे, समझना थोड़ा सा।
माइनस फाइव को उधर भेज दोगे, यानी इस इस साइड शिफ्ट कर दोगे, ठीक है। अभी मैं आपको थोड़ा एरो के ज़रिए बता रहा हूँ क्योंकि अभी आपके लिए थोड़ा थोड़ा नया है। जैसे हम पाँच छः क्वेश्चन कर लेंगे उसके बाद मैं ऐसे ही बताऊंगा, ठीक है। तो ये three x is equal to क्या हो जाएगा, माइनस फाइव जब इस साइड शिफ्ट होगा यानी राइट हैंड साइड में तो प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा zero plus five, minus five इधर आया तो प्लस फाइव हो गया, जीरो प्लस फाइव क्या होगा, फाइव होगा, तो three x is equal to कितना आ गया, फाइव आ गया। अब समझिएगा, एक्स के साथ थ्री लिखा हुआ है, बीच में कोई साइन नहीं लगा है, तो बाय डिफॉल्ट यहां क्या होगा, इनटू का साइन होगा, मल्टीप्लाई का साइन होगा। एक बार फिर से, एक्स के साथ लेफ्ट हैंड साइड में एक्स के साथ थ्री लगा हुआ है, तो थ्री और एक्स के बीच में कोई साइन नहीं है, तो बाय डिफॉल्ट कौन सा साइन होगा, इनटू का साइन होगा। कौन सा साइन होगा, इनटू का साइन। और जब थ्री को आप इधर शिफ्ट करोगे यानी राइट हैंड साइड में, तो ये थ्री क्या होगा, फाइव के डिवाइड में चला जाएगा। लेफ्ट हैंड साइड में एक्स के साथ किसमें है, ये इनटू में है यानी मल्टीप्लाई में है। राइट हैंड साइड में आएगा तो फाइव के साथ क्या होगा, डिवाइड में चला जाएगा, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फाइव, थ्री इधर शिफ्ट हो जाएगा तो फाइव अपॉन में थ्री। समझ में आया? तो x की वैल्यू क्या आ गई बेटा, फाइव अपॉन में थ्री, ठीक है। आपने x की वैल्यू तो निकाल लिया, अब कह रहा है इसको वेरीफाई करो। तो वेरीफाई करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, मेरी बात समझना, वेरीफाई करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है। जो आपको मेन इक्वेशन दी है ना, ये three x minus five is equal to zero, यहां पर x की जगह पे, इस इक्वेशन में x की जगह पे जो वैल्यू आपने निकाली है वही उठा के पुट कर दोगे। चलिए कर लेते हैं। तो three x minus five is equal to zero लिखा है, x की जगह पर उठा के पुट कर देंगे तो हो जाएगा three into five by three minus five is equal to zero. Three से थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, five minus five, five minus five क्या होगा, जीरो आएगा। इधर भी जीरो और इधर भी जीरो, यानी लेफ्ट हैंड साइड में भी जीरो, राइट हैंड साइड में भी जीरो। अगर दोनों तरफ बराबर है तो आपका वेरीफाई हो गया। तो आप लिखोगे हेंस, हेंस वेरीफाइड, ठीक है ना। यहां पे तो कंफ्यूज नहीं हो गए, थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, मैंने वन नहीं लिखा था इस वजह से मैंने आपको बता दिया कि आप कंफ्यूज ना हो। वही होगा, फिर वन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव ही आएगा, फाइव के अपॉन में वन रहेगा, किसी भी नंबर के अपॉन में वन रहेगा तो पलट के वही नंबर आ जाता है तो फाइव ही आ जाएगा। फाइव को फाइव में से जीरो करेंगे, सॉरी फाइव को फाइव में से माइनस करेंगे तो जीरो आएगा। लेफ्ट हैंड साइड में भी जीरो, राइट हैंड साइड में ऑलरेडी जीरो लिखा था, यहाँ पे हमें मेहनत करने की जरूरत ही नहीं थी, दोनों बराबर हो गया, वेरीफाई हो गया, ठीक है। अब ये वाला करेंगे, समझना थोड़ा सा अच्छे से, ठीक है। देखो माइनस टू एक्स को इधर शिफ्ट करोगे, ठीक है, और माइनस थ्री को इधर शिफ्ट करोगे तो देखो क्या हो जाएगा, eight x minus two x इधर आ रहा है ना तो प्लस टू एक्स हो जाएगा, नाइन आपका एज इट इज़ रहेगा, जैसा था वैसा ही रहेगा। माइनस थ्री इधर जा रहा है ना तो प्लस थ्री हो जाएगा। एट एक्स और टू एक्स को प्लस करेंगे तो आएगा टेन एक्स, नाइन और थ्री को प्लस करेंगे तो आएगा ट्वेल्व। क्लियर है? एक्स की वैल्यू क्या आएगी बेटा? ट्वेल्व, टेन जो है ट्वेल्व के डिवाइड में चला जाएगा, ये तो समझ गए होंगे अब तक, ठीक है ना। टू फाइव ज़ा टू सिक्स ज़ा, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बेटा? सिक्स अपॉन में फाइव। कितनी आ गई? सिक्स अपॉन में फाइव। अब वही चीज़ है, ये जो एक्स की वैल्यू आई है ना, इसको एक बार इसमें शिफ्ट फिट करोगे, एक बार इसमें फिट करोगे, दोनों साइड क्या होगा? सेम आंसर आएगा आपका, ठीक है। समझ में आया? चलो कर लेते हैं, आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, समझ लेना, ठीक है, थोड़ा सा समझना। देखो पहले एल एच एस मैं यहाँ पे लिखूंगा और यहाँ साइड में क्या लिखूंगा? आर एच एस लिखूंगा, आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एट एक्स माइनस थ्री, तो eight x eight into eight x minus three है ना, एक्स की जगह पर उठा के ये वाली वैल्यू रखेंगे जो आपकी आई है, ठीक है। सिक्स अपॉन फाइव आया है ना, तो six upon five minus three, eight six का कितना हो जाएगा? फोर्टी एट हो जाएगा, फोर्टी एट अपॉन में five minus three, five three का कितना हो जाएगा? फिफ्टीन। फोर्टी एट में से फिफ्टीन को माइनस कर देंगे, यही तो होगा ना भैया, फाइव थ्री से फिफ्टीन हो जाएगा। तो फोर्टी एट में से फिफ्टीन को हम क्या करेंगे? माइनस कर देंगे, कितना आएगा बेटा? थर्टी थ्री बचेगा ना, तो आंसर कितना आएगा आपका? थर्टी थ्री अपॉन में फाइव। क्लियर है? समझ में आया ना? थोड़ा डायरेक्ट किया समझना है। फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई किया तो फिफ्टीन हो जाएगा, तो फोर्टी एट में से फिफ्टीन माइनस करेंगे कितना आएगा? थर्टी थ्री आएगा, अपॉन में फाइव बचेगा। आर एच एस में क्या था? Nine minus two x, nine minus two into x की जगह पर क्या पुट करेंगे? ये चीज पुट करेंगे सिक्स अपॉन में फाइव, ठीक है। तो ये हो जाएगा नाइन माइनस टू सिक्स ट्वेल्व अपॉन में फाइव। समझना आप, फाइव को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव में से ट्वेल्व को माइनस कर देंगे तो आंसर कितना बचेगा? थर्टी थ्री अपॉन में फाइव। अब देखो एल एच एस यानी लेफ्ट हैंड साइड और आर एच एस दोनों की वैल्यू सेम है ना, तो आप, आप नीचे क्या लिखोगे? हेंस वेरीफाइड, ये आपका वेरीफाई हो गया। वेरीफाई कब होता है? जब एल एच एस और आर एच एस की वैल्यू क्या हो जाए बेटा? सेम हो जाए। क्लियर है अच्छे से? चलो ये वाला करते हैं, समझना आप। माइनस सेवन एक्स को इधर भेजेंगे और सेवन को इधर भेज देंगे, ठीक है। देखो माइनस सेवन एक्स को इधर भेजेंगे तो हो जाएगा प्लस सेवन एक्स, ठीक है, और minus five x is equal to five. Minus seven sorry seven को इधर भेजेंगे तो हो जाएगा minus seven, minus plus minus seven x में से फाइव एक्स माइनस करेंगे तो हो जाएगा टू एक्स, फाइव माइनस सेवन करेंगे तो हो जाएगा माइनस टू। एक्स की वैल्यू क्या आएगी? माइनस टू अपॉन में टू। टू वन ज़ा, टू वन ज़ा, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई? माइनस वन अपॉन में वन। अपॉन में वन रखने का या लिखने का कोई मतलब ही नहीं है, तो आप डायरेक्ट क्या लिखोगे? एक्स की वैल्यू माइनस वन लिख दोगे। क्लियर है? अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। अब उठा के वैल्यू पुट कर दोगे एल एच एस और आर एच एस अलग अलग निकाल के। चलिए कर लेते हैं। एल एच एस और यहाँ पे क्या होगा बेटा? आर एच एस होगा। एल एच एस क्या दिया था? सेवन माइनस फाइव एक्स। देखो ना लेफ्ट हैंड साइड है ये, ये वाला लेफ्ट हैंड साइड है, ये वाला राइट हैंड साइड है, ऐसे समझ गए ना? अच्छा, सेवन माइनस फाइव एक्स, तो seven minus five into minus one, क्योंकि एक्स की जगह पे हमें माइनस वन पुट करना है। चलिए माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा। तो सेवन प्लस फाइव वन ज़ा फाइव, माइनस माइनस मिलकर प्लस हो गया। सेवन और फाइव प्लस करेंगे कितना आएगा? ट्वेल्व आ जाएगा। वही सेम चीज़ आर एच एस पे भी अप्लाई कर देंगे, ये हो जाएगा five minus seven into x की जगह पे क्या पुट करेंगे? माइनस वन, क्योंकि एक्स की वैल्यू माइनस वन आई है। अगेन माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा। तो फाइव प्लस सेवन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे सेवन आएगा, फाइव और सेवन को प्लस कर देंगे आंसर कितना आएगा? ट्वेल्व आएगा। क्लियर है? तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे? हेंस हेंस वेरीफाइड। क्लियर है अच्छे से? ओके, चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, समझना थोड़ा सा। Three plus two x is equal to one minus x. चलिए देखते हैं इसके बाद, ठीक है। देखो माइनस एक्स को आप इधर शिफ्ट करोगे, थ्री को आप इधर शिफ्ट करोगे, तो हो जाएगा two x plus x is equal to one minus three. Three x और एक्स मिलके कितना हो जाएगा? सॉरी, टू एक्स और एक्स मिलके कितना हो जाएगा? थ्री एक्स, क्योंकि भैया एक्स के आगे जब कोई नंबर नहीं होता तो बाय डिफॉल्ट वन होता है, ठीक है। एक्स के आगे क्या लिखा है? वन लिखा है, और एक्स के आगे टू लिखा है, तो टू और वन प्लस करेंगे तो थ्री एक्स आ जाएगा। समझ में आ गया ना? जैसे अगर कोई भी वेरिएबल लिखा है x Y Z A B C, अगर उसके आगे कोई सा नंबर नहीं लिखा है तो बाय डिफॉल्ट वहां पे क्या होगा? वन लिखा होगा, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। मैंने बता दिया है, ठीक है ना। वन माइनस थ्री करेंगे कितना आएगा? देख लो, कहोगे सर वन माइनस थ्री तो माइनस होता नहीं है। मैं मैं कहूंगा आपसे कि चलो नहीं होता है मान लिया, तो करोगे कैसे? तो करोगे कुछ इस तरीके से कि थ्री में से वन ही माइनस करोगे, आंसर आएगा टू, बस साइन किसका लगेगा? माइनस का लगेगा। जब भी छोटी गिनती में से बड़ी गिनती माइनस करोगे कुछ ऐसे करोगे। करना कैसे है? बड़ी गिनती में से हम छोटी गिनती ही माइनस करेंगे, लेकिन साइन किसका लगा देंगे? माइनस का लगा देंगे। क्लियर है? तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ पे? माइनस टू अपॉन में थ्री। क्लियर है अच्छे से? अब एल एच एस और आर एच एस हम वेरीफाई कर लेते हैं। देखिए कैसे करेंगे। एल एच एस लिखा और यहाँ पे क्या लिखेंगे? आर एच एस लिखेंगे। ओके, एल एच एस में क्या है बेटा? थ्री प्लस टू एक्स है, ठीक है? तो three plus two into x की जगह पे ये पुट करेंगे तो हो जाएगा माइनस टू अपॉन में थ्री, ठीक है? तो हो जाएगा थ्री प्लस और माइनस मिलके हो जाएगा माइनस टू टू ज़ा फोर अपॉन में थ्री। फिर वही क्रॉस मल्टीप्लाई करके माइनस कर देंगे। थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा नाइन, नाइन में से फोर माइनस कर देंगे तो हो जाएगा फाइव, आंसर कितना आएगा? फाइव अपॉन में थ्री। क्लियर है? अब उसी तरीके से आरएचएस में भी आप ये उठा के पुट कर दोगे। आरएचएस क्या दिया आपको? वन माइनस एक्स दिया है, तो वन माइनस एक्स की जगह पे ये पुट करेंगे तो पुट कर दोगे आप एक्स की जगह पे माइनस टू अपॉन में थ्री। अब ये देखो दो ठो माइनस आ गए ना, जब भी दो ठो माइनस आ जाते हैं हम ब्रैकेट लगा देते हैं ताकि आपके अंदर मन में कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा, तो हो जाएगा वन प्लस टू अपॉन में थ्री, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, प्लस कर दो, क्रॉस मल्टीप्लाई करो फिर प्लस करो, थ्री वन जा थ्री और प्लस टू करेंगे आंसर कितना आएगा? फाइव अपॉन में थ्री। एल एच एस और आर एच एस की वैल्यू बराबर आ गई तो आप लिखोगे हेंस हेंस वेरीफाइड। क्लियर है अच्छे से। फिफ्थ वाला देखो क्या हो जाएगा, ठीक है। टू है फिर ब्रैकेट में एक्स माइनस टू है प्लस थ्री है ब्रैकेट में four x minus one is equal to zero है। बहुत आसान है देख लो। टू को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा टू एक्स, टू को माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा माइनस फोर, ठीक है। थ्री को फोर से करेंगे तो हो जाएगा ट्वेल्व और साथ में एक्स, फिर थ्री को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री आपका प्लस में है, वन आपका माइनस में है, plus minus minus three one जा थ्री हो जाएगा, इज इक्वल टू जीरो हो जाएगा, ठीक है। टू एक्स और फोर्टीन एक्स को प्लस कर देंगे आंसर कितना आएगा, सॉरी माफ करिएगा बेटा, टू एक्स और ट्वेल्व एक्स को प्लस करेंगे आंसर कितना आएगा, फोर्टीन एक्स आएगा। ये आपका है माइनस फोर और ये आपका माइनस थ्री है। जब भी आपकी दो गिनती माइनस में होती है तो माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है। हम दोनों को प्लस करते हैं लेकिन साइन किसका लगाते हैं, माइनस का, ठीक है। जब भी आपकी दो गिनती माइनस में होती है तो माइनस माइनस क्या होता है, रूल के हिसाब से प्लस होता है, तो दोनों को प्लस कर देंगे तो आंसर आएगा सेवन, लेकिन साइन किसका लगाएंगे, माइनस का। क्यों माइनस का, क्योंकि इसमें बड़ी गिनती माइनस में है, ठीक है ना। चलो इज इक्वल टू जीरो. उसके बाद क्या होगा देखो, माइनस सेवन को आप इस साइड शिफ्ट करोगे तो कर लो, तो हो जाएगा fourteen x is equal to zero plus में सेवन, माइनस सेवन इधर जाएगा राइट हैंड साइड में तो प्लस सेवन हो जाएगा, तो fourteen x is equal to कितना आ गया, सेवन आ गया। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, सेवन अपॉन में फोर्टीन, सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, ठीक है, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? वन अपॉन में टू। क्लियर है? अब आपको वेरीफाई करना है, वेरीफाई कर लेंगे, बहुत आसान है। ठीक है, यहाँ देखो, यहाँ पे एल एच एस और आर एच एस का कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि ये यहाँ पे सिर्फ आपको एल एच एस दिया है, आर एच एस की वैल्यू तो जीरो है ना, तो आप एल एच एस को सॉल्व करोगे, अगर आपका जीरो आ गया तो एल एच एस जीरो हो जाएगा और R H S already zero दिया है तो दोनों वेरीफाई हो जाएंगे। यानी यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ एल एच एस सॉल्व करना है, कहने में ये चाह रहा हूँ, ठीक है ना। जब भैया आपको आर एच एस में एक वैल्यू दी है तो आर एच एस क्यों सॉल्व करोगे, सिर्फ और सिर्फ एल एच एस तो सॉल्व करोगे ना। एल एच एस सॉल्व करोगे और जो वैल्यू आर एच एस में दी है वो आप ले आओगे तो आप वेरीफाई कर जाओगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू ब्रैकेट में एक्स की जगह पे क्या पुट करेंगे, ये वन बाय टू पुट करेंगे, one by two minus two plus three bracket में फोर इंटू एक्स की जगह पे वन बाय टू पुट करेंगे, फिर माइनस वन। देखो टू वन ज़ा टू टू ज़ा, देखो ये टू टू ज़ा फोर हो जाएगा, वन अपॉन टू है माइनस टू है, टू और टू मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो टू टू ज़ा फोर हो जाएगा। वन माइनस फोर, वन में से कभी फोर माइनस हुआ है? सर नहीं हुआ है, तो क्या करोगे? सर हम फोर में से वन ही माइनस करेंगे लेकिन साइन माइनस का लगाएंगे, तो कर दो। फोर में से वन माइनस करोगे थ्री आएगा, लेकिन साइन माइनस का लगाओगे तो हो जाएगा माइनस थ्री अपॉन में टू हो जाएगा। क्लियर है? इसके बाद देखो प्लस थ्री, यहां पे देखो टू वन ज़ा टू हो जाएगा और अपॉन में वन है, तो टू अपॉन में वन कोई मतलब बनता है इस बात का कि अपॉन में वन लिखो चाहे ना लिखो, नहीं लिखते हम। तो टू वन ज़ा टू हो जाएगा, टू वन ज़ा टू, उसके बाद टू में से वन माइनस करेंगे कि आंसर कितना आएगा, वन आएगा। देख लो टू वन ज़ा टू हो जाएगा माइनस वन, समझ में आया? यहाँ टू में से टू कैंसिल आउट हो जाएगा तो हो जाएगा माइनस थ्री प्लस टू में से वन माइनस करेंगे तो वन आएगा, उसके बाद वन को उठा के थ्री से मल्टीप्लाई करा देंगे तो थ्री आ जाएगा। Minus three plus three cancel out हो जाएगा, आंसर कितना आएगा, जीरो आएगा। एल एच एस की वैल्यू जीरो आ गई, R H S already zero दिया है, तो आप यहाँ क्या लिखोगे, हेंस हेंस वेरीफाइड। क्लियर है अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं। एक चीज़ और समझ लो, अब कुछ बच्चे सोचेंगे सर आपने इन दोनों को काट क्यों दिया है, तो बेटा मैंने आपको बताया है कि नंबर और ब्रैकेट के बीच में मल्टीप्लाई का साइन होता है, वो लिखा नहीं होता है, वो आपको पता होना चाहिए। धीरे धीरे करते करते सीख जाओगे मेरे साथ, लेकिन ये बात आपको पता होना चाहिए। वही चीज़ यहाँ पे भी है, टू में से वन माइनस करेंगे तो वन आएगा, वन को उठा के थ्री से मल्टीप्लाई करा देंगे तो थ्री आया। वही चीज़ यहाँ पे भी था, टू में से टू कैंसिल आउट हो गया। अच्छा कैंसिल आउट होके जीरो नहीं बचता, ये बात ध्यान रखना, यहाँ पे भी वन बचा है, यहाँ पे भी वन बचा है, लेकिन कंफ्यूजन को अवॉइड करने के लिए और बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन ना करने के लिए मैं नहीं लिखता हूँ, ठीक है। समझ में आया अच्छे से?
तो माइनस थ्री को वन से मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस थ्री आएगा, फिर अपॉन में वन लिखोगे, माइनस थ्री अपॉन में वन, पलट के आंसर माइनस थ्री ही तो आएगा ना, इस वजह से मैंने यहाँ पे माइनस थ्री डायरेक्ट लिखा है, ठीक है ना। आप भी धीरे धीरे करते रहोगे आ जाएगा, दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। चलो इसके बाद इसको सॉल्व करते हैं। सिक्स पार्ट देखो क्या कह रहा है, फाइव को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा टेन, साथ में एक्स, फिर फाइव को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा माइनस फिफ्टीन, माइनस थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा माइनस नाइन और साथ में एक्स, फिर माइनस थ्री को माइनस सेवन से मल्टीप्लाई कराएँगे तो थ्री का माइनस और सेवन का माइनस, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, थ्री सेवन जा कितना हो जाएगा twenty one is equal to five, ठीक है ना। प्लस माइनस माइनस होता है, माइनस प्लस माइनस होता है, और जहां पर माइनस माइनस मिलते हैं तभी प्लस होता है। जैसे देखो थ्री का माइनस और सेवन का माइनस मिला तब जाके प्लस हुआ है, वरना फाइव का प्लस और थ्री का माइनस मिला था तो माइनस फिफ्टीन आया था, थ्री का माइनस और ये वाले थ्री का प्लस माइनस प्लस मिला था तो माइनस नाइन आया था, थ्री का माइनस और सेवन का माइनस मिला तब जाके प्लस ट्वेंटी वन आया, ठीक है, is equal to five. Ten x और ये क्या है आपका, एक मिनट सॉरी, टेन एक्स में से नाइन एक्स को माइनस कर देंगे तो आंसर आएगा एक्स, या तो वन एक्स लिख दो या तो एक्स लिख दो, ये आपके ऊपर है। वन हम आमतौर पे नहीं लिखते हैं वेरिएबल क्या, किस वजह से नहीं लिखेंगे, ठीक है। फाइव प्लस फाइव जो है, सॉरी प्लस फिफ्टीन आपका इस साइड शिफ्ट होगा, तो सॉरी माइनस फिफ्टीन इस साइड शिफ्ट होगा तो प्लस फिफ्टीन हो जाएगा, ठीक है। अब प्लस ट्वेंटी वन भी इधर शिफ्ट होगा तो ये माइनस ट्वेंटी वन हो जाएगा, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव और फिफ्टीन हो जाएगा ट्वेंटी और माइनस ट्वेंटी वन। बीस में से इक्कीस को माइनस करना है, कहोगे सर पगला गए हो क्या, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो मैं कहूंगा जब ऐसा पॉसिबल नहीं है तो हम करते क्या है, बड़ी गिनती में से छोटी गिनती ही माइनस करते हैं, लेकिन साइन किसका लगा देते हैं, माइनस का। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस वन आ गई। क्लियर है अच्छे से, ओके। चलो वही चीज यहाँ पे भी हम एल एच एस सॉल्व करेंगे, आर एच एस की, sorry L H S, L H S की वैल्यू फाइव आनी चाहिए, R H S already five दिया है, दोनों वेरीफाई हो जाएंगे, ठीक है। सॉल्व कर लेते हैं वेरिफिकेशन। एल एच एस देखो कैसे सॉल्व करेंगे, हो जाएगा फाइव ब्रैकेट में टू इंटू एक्स की जगह पे क्या पुट करोगे, माइनस वन पुट कर देते हैं, माइनस वन, उसके बाद ये माइनस थ्री, ये minus three, three into x की जगह पे माइनस वन, फिर माइनस सेवन। देखो कैसे करोगे, टू को माइनस वन से मल्टीप्लाई करोगे तो टू का प्लस, टू के आगे कोई साइन नहीं तो बाय डिफॉल्ट प्लस है। अब ये मत कह देना सर आपने तो कहा था इंटू का साइन होता है, इंटू का साइन ब्रैकेट के पहले होगा, टू से पहले नहीं होगा, टू से पहले प्लस ही रहेगा। टू का प्लस वन का minus, plus minus minus, two one ज़ा टू और माइनस थ्री जो लिखा है आपका, ठीक है। फिर माइनस थ्री लिखोगे, थ्री का प्लस और वन का minus, plus minus minus, three one ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, फिर माइनस सेवन। अब देखो माइनस टू माइनस थ्री, इसका आंसर क्या आएगा बेटा बताओ जरा।
माइनस माइनस प्लस होता है, टू और थ्री को जोड़ दोगे तो आएगा फाइव, लेकिन साइन किसका रहेगा? माइनस का। तो फाइव ब्रैकेट के अंदर क्या रहेगा? माइनस फाइव। फिर आपने माइनस थ्री लिखा, माइनस थ्री या वाला माइनस थ्री यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। Minus three minus seven, minus minus plus, three और सेवन को प्लस करोगे तो आंसर आएगा टेन, लेकिन साइन किसका रहेगा? माइनस का रहेगा। क्लियर है? फाइव को माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा माइनस ट्वेंटी फाइव, क्योंकि ये वाले फाइव का प्लस, ये वाले फाइव का माइनस, प्लस माइनस माइनस, और यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। थ्री को टेन से मल्टीप्लाई करोगे आएगा thirty, minus plus minus, thirty में से ट्वेंटी फाइव को माइनस करोगे आंसर आएगा फाइव। साइन किसका लगेगा? बड़ी गिनती का। बड़ी गिनती है आपकी प्लस में, थर्टी है बड़ी गिनती, वो है प्लस में। प्लस हम आमतौर पे नहीं लगाते हैं, लगाना चाहो तो लगा दो, ठीक है। एल एच एस की वैल्यू फाइव आई है, आर एच एस की वैल्यू आपको यहाँ पे ऑलरेडी फाइव दी हुई है, तो आप नीचे क्या लिख दोगे? हेंस वेरीफाइड। क्लियर है बेटा अच्छे से? ओके, चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, समझना थोड़ा सा। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ क्या कह रहा है, थोड़ा समझेंगे इसको, ठीक है। देखो माइनस एक्स को इधर शिफ्ट कर देंगे और माइनस वन बाई थ्री को इधर शिफ्ट कर देंगे, तो देखो क्या होगा। टू एक्स माइनस एक्स को इधर लाएंगे तो प्लस एक्स हो जाएगा लेफ्ट हैंड साइड में, one upon five, minus one by three को इधर शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा plus one by three, two x plus x हो जाएगा थ्री एक्स, फाइव और थ्री का एलसीएम लेंगे, आंसर कितना आएगा फिफ्टीन, फिफ्टीन को फाइव में से डिवाइड करेंगे आंसर आएगा थ्री, थ्री को उठा के ऊपर वाले वन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा थ्री प्लस फिफ्टीन को थ्री से डिवाइड करेंगे आंसर आएगा फाइव, फाइव को उठा के ऊपर वाले वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आ जाएगा फाइव, ठीक है। थ्री एक्स कितना आ गया आपका, थ्री प्लस फाइव करेंगे आंसर कितना आएगा एट अपॉन में फिफ्टीन, थ्री जो है इधर शिफ्ट कर देंगे हम तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी एट अपॉन में फिफ्टीन इंटू थ्री। क्लियर है बेटा अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, बात है तो बता दो। ओके देखो तो x की वैल्यू यहीं भी लिख लेते हैं, तो x की वैल्यू क्या आ गई एट अपॉन में फिफ्टीन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे आएगा फोर्टी फाइव, तो x की वैल्यू कितनी आ गई एट अपॉन में फोर्टी फाइव। क्लियर है अच्छे से। अब यहां पे आपको दोनों सॉल्व करना पड़ेगा, एल एच एस भी सॉल्व करना पड़ेगा, आर एच एस भी सॉल्व करना पड़ेगा। चलिए कर लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एल एच एस पहले लिखता हूं मैं, ओके देखो एल एच एस क्या दिया है? Two x minus one by three तो टू इंटू एक्स की जगह पे ये वाली वैल्यू पुट करेंगे, एट अपॉन में फोर्टी फाइव, उसके बाद minus one by three put करेंगे, ठीक है। टू एट से कितना हो जाएगा? सिक्सटीन अपॉन में forty five minus one by three. Forty five और थ्री का आपको एलसीएम निकालना होगा। एलसीएम आप निकाल लीजिएगा, आई होप आपको एलसीएम निकालना आता होगा, ठीक है। फोर्टी फाइव और थ्री का एलसीएम निकालोगे तो पलट के एलसीएम कितना आएगा? फोर्टी फाइव ही आएगा। कितना आएगा? फोर्टी फाइव ही आएगा। फोर्टी फाइव को फोर्टी फाइव से डिवाइड करोगे आंसर आएगा वन। वन को उठा के ऊपर वाले सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करा दोगे आंसर आएगा सिक्सटीन माइनस फोर्टी फाइव को थ्री से डिवाइड कराओगे आंसर आएगा फिफ्टीन। फिफ्टीन को उठा के ऊपर वाले वन से मल्टीप्लाई करा दोगे तो आंसर आएगा फिफ्टीन। सिक्सटीन में से फिफ्टीन माइनस करोगे आंसर कितना आएगा? वन अपॉन में फोर्टी फाइव। यानी एल एच एस कितना आ गया? वन अपॉन में फोर्टी फाइव। अब आर एच एस देखते हैं, ठीक है। आर एच एस यहाँ पे देख लो, आर एच एस यानी right hand side. Right hand side में क्या लिखा है? One upon five minus x. X लिखा था ना, एक्स की वैल्यू क्या है? एट अपॉन में फोर्टी फाइव है। फाइव और फोर्टी फाइव का एलसीएम लो तो पलट के एलसीएम फोर्टी फाइव ही आएगा। फोर्टी फाइव को फाइव से डिवाइड कराएंगे आंसर आएगा नाइन। नाइन को उठा के ऊपर वाले वन से मल्टीप्लाई करा देंगे तो आंसर नाइन ही रहेगा, माइनस फोर्टी फाइव को फोर्टी फाइव से डिवाइड कराएंगे आंसर आएगा वन। वन को उठा के ऊपर वाले एट से मल्टीप्लाई करा देंगे, नाइन में से एट माइनस होगा आंसर आएगा वन अपॉन में forty five. L H S है आपका वन अपॉन में forty five, R H S भी है वन अपॉन में फोर्टी फाइव। नीचे आप यहाँ पे क्या लिखोगे? Hence verified. L H S और आर एच एस बराबर हो गया ना, तो आपका ये क्या हो गया बेटा? वेरीफाई हो गया। क्लियर है? इसके बाद देखना, ओके। माइनस थ्री को आप इधर शिफ्ट करोगे, वन अपॉन थ्री एक्स को आप इधर शिफ्ट करोगे तो ये हो जाएगा one upon two x minus one upon three x. Plus one upon three x को इधर शिफ्ट किया तो minus one upon three x आ गया, ठीक है। इसमें आप कंफ्यूज तो नहीं होंगे मेरे ख्याल से। फाइव आपका एज इट इज रहेगा, माइनस थ्री को इधर शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा प्लस थ्री। टू और थ्री, टू और थ्री बेटा आपस में को प्राइम है। को प्राइम किसे कहते हैं सर? जिनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन होता है, यानी दोनों नंबर को सिर्फ और सिर्फ वन ही डिवाइड कर रहे हैं। अगर ऐसा है तब तो आपको सोने पे सुहागा हो जाता है, बहुत आसान हो जाता है। क्या करते हैं? क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। थ्री को वन एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा थ्री एक्स माइनस टू को वन एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा टू एक्स अपॉन में टू को थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा सिक्स। क्लियर है? ऐसे करते हैं, लेकिन कब करते हैं? जब आपका को प्राइम होता है। अगर को प्राइम नहीं है तो ये तरीका मत अपनाना, गलत हो जाएगा, ठीक है, पहले बता दे रहा हूं। इज इक्वल टू फाइव और थ्री प्लस करेंगे आंसर कितना आएगा? एट।
समझना। सिक्स जाएगा एट से मल्टीप्लाई हो जाएगा क्रॉस मल्टीप्लाई, और थ्री एक्स में से टू एक्स माइनस करेंगे तो आंसर आएगा वन एक्स। एक बार फिर से देख लो, सिक्स जाके एट से मल्टीप्लाई हो जाएगा, कहो हाँ हाँ सर, तो मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कितना बचेगा, सिक्स जाके एट से मल्टीप्लाई हो गया तो हो जाएगा फोर्टी एट। थ्री एक्स में से टू एक्स माइनस करेंगे तो आंसर आएगा वन एक्स। वन हम आमतौर पर नहीं लिखते हैं तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, फोर्टी एट। क्लियर है, समझ में आया अच्छे से? अच्छा, एक्स की वैल्यू फोर्टी एट आ गई। अब हमको वेरीफाई करना है, वेरीफाई कर लेंगे बेटा, कोई बड़ी बात नहीं है। एल एच एस ये है आपका, एल एच एस क्या दिया है, one upon two x, x की जगह पे फोर्टी एट रखेंगे, बस आप इतना ध्यान रखेंगे, और माइनस थ्री, टू वन ज़ा टू ट्वेंटी फोर ज़ा, टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट, ट्वेंटी फोर को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फोर ही आएगा, उसमें से थ्री माइनस कर देंगे तो आंसर आएगा ट्वेंटी वन। ठीक है, आर एच एस यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे कि आर एच एस क्या कह रहा है, तो हो जाएगा फाइव, आर एच एस क्या लिखा है, five plus one upon three x, तो five plus one upon three into x की जगह पर फोर्टी एट पुट कर देंगे। थ्री वन ज़ा थ्री, यहाँ पे हो जाएगा थ्री वन ज़ा थ्री, फोर में से थ्री माइनस करेंगे आंसर आएगा वन, रिमाइंडर, और आगे एट लिखा है तो वन और एट मिलके हो जाएगा एट्टीन, तो थ्री सिक्स ज़ा एट्टीन हो जाएगा। यहाँ पे वन बचा है, वन को सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन हो जाएगा, अपॉन में भी वन लिखा है, सिक्सटीन अपॉन में वन, किसी भी नंबर को वन से डिवाइड करो तो पलट के वही नंबर तो आता है ना, तो सिक्सटीन अपॉन में वन लिखेंगे तो आंसर कितना आएगा, सिक्सटीन आएगा, और प्लस फाइव कर देंगे आंसर कितना आ जाएगा, ट्वेंटी वन आ जाएगा। एल एच एस और आर एच एस दोनों बराबर हो गया है तो आप यहाँ पे लिखोगे हेंस वेरीफाइड। क्लियर है अच्छे से? ओके, नाइन्थ पार्ट देखो बेटा, x upon two plus x upon में फोर, टू और फोर का एलसीएम निकालेंगे तो फोर आएगा। एलसीएम का मतलब होता है लीस्ट कॉमन मल्टीपल, यानी टू और फोर की टेबल पढ़ो, जो सबसे छोटा नंबर दोनों में कॉमन आ जाए वही आपका एलसीएम कहलाएगा। टू टू ज़ा फोर आएगा, फोर वन ज़ा फोर आएगा, यानी फोर सबसे छोटा नंबर है जो टू और फोर दोनों की टेबल में आता है। एक तरीका तो ये है, ये मैं आपको मीनिंग समझा रहा हूँ, तरीका तो ये नहीं है, तरीका तो वही अपना सिंपल वाला है, एलसीएम जैसे निकालते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड के थ्रू, ठीक है ना, वैसे ही निकाल सकते हो आप। टू और फोर का एलसीएम निकालोगे फोर आएगा, फोर को टू से डिवाइड कराओगे टू आएगा, टू को उठा के ऊपर वाले एक्स से मल्टीप्लाई कराओगे तो हो जाएगा टू एक्स प्लस फोर को फोर से डिवाइड करोगे तो आंसर आएगा वन, वन को उठा के एक्स से मल्टीप्लाई कराओगे तो आंसर आएगा वन एक्स। एक्स हम आमतौर पे नहीं लिखते हैं, माफ करिएगा। फोर को फोर से डिवाइड करोगे आंसर आएगा वन, वन को उठा के एक्स से मल्टीप्लाई कराएँगे तो आंसर आएगा वन एक्स। वन हम आमतौर पे नहीं लिखते हैं तो नहीं लिखेंगे, तो डायरेक्ट एक्स लिख देंगे, ठीक है, is equal to one upon में eight, two x plus टू एक्स प्लस एक्स कितना हो जाएगा? थ्री एक्स अपॉन में four is equal to one upon में एट, ठीक है। फोर इधर जाएगा क्रॉस मल्टीप्लाई होने वन से, और थ्री आगे इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो एक्स वैल्यू कितनी हो जाएगी? फोर वन ज़ा फोर अपॉन में थ्री को एट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा? ट्वेंटी फोर, ठीक है। अब इसको रिड्यूस कर लीजिए, समझ में आया ना? फोर इधर गया वन से मल्टीप्लाई हो गया तो फोर वन जा फोर हो गया, थ्री आया एट से मल्टीप्लाई हो गया तो हो गया ट्वेंटी फोर। अब ये दोनों भी आपस में रिड्यूस हो रहे हैं, कैसे हो रहे हैं देखो, फोर वन जा फोर, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? वन अपॉन में सिक्स। क्लियर है? अब जो एक्स की वैल्यू वन अपॉन में सिक्स आई है ना बेटा, उसको यहाँ पर पुट कर देंगे। चलिए करते हैं। यहाँ पर भी देखिए हमको सिर्फ और सिर्फ एल एच एस निकालना है, एल एच एस पता करना है, आर एच एस की वैल्यू तो one by eight, one upon में एट ऑलरेडी दी हुई है। क्लियर है? चलो कर लेते हैं, बहुत आसान है, देखो कैसे होगा। L H S is equal to कितना हो जाएगा? एक्स, एक्स की जगह पे पुट करेंगे वन अपॉन सिक्स, ठीक है ना। नीचे क्या लिखा है? टू लिखा है, तो ऐसे लिखेंगे, देख लो ये तरीका होता है, जान लो, कंफ्यूज जरा भी नहीं होना है, ठीक है। प्लस एक्स की जगह पे लिखेंगे वन अपॉन सिक्स, तो वन तो ऊपर लिख देंगे, सिक्स नीचे आ जाएगा, और इंटू क्या लिखा है? फोर, तो ये हो जाएगा वन अपॉन सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व प्लस वन अपॉन सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर। क्लियर है अच्छे से? अब इसके बाद समझो, ट्वेल्व और ट्वेंटी फोर का एलसीएम लोगे तो ट्वेंटी फोर आएगा, निकाल लीजिएगा प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड के थ्रू। ट्वेंटी फोर को ट्वेल्व से डिवाइड करोगे तो आंसर आएगा वन। एक बार फिर से ट्वेंटी फोर को ट्वेल्व से डिवाइड करोगे आंसर आएगा टू, इसी कहा, इसीलिए कहा था एक बार फिर से, और नहीं आएगा। ट्वेंटी फोर को ट्वेल्व से, ट्वेल्व से डिवाइड कराओगे तो आंसर आएगा टू, टू को उठा के ऊपर वाले वन से मल्टीप्लाई करा दोगे तो टू हो जाएगा, प्लस ट्वेंटी फोर को ट्वेंटी फोर से डिवाइड करोगे तो आंसर आएगा वन, वन को उठा के ऊपर वाले वन से मल्टीप्लाई करा दोगे तो वन ही रहेगा। टू प्लस वन कितना हो जाएगा? थ्री अपॉन में ट्वेंटी फोर, फिर थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, आंसर कितना आ गया? वन अपॉन में एट। एल एच एस की वैल्यू वन अपॉन एट आई है, R H S already one upon eight दिया है, तो यहाँ पे नीचे क्या लिखोगे बेटा? हेंस, हेंस वेरीफाइड। क्लियर है कि नहीं? ओके चलो फटाक से इसका स्क्रीनशॉट लो, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन एक्सप्लेन करता हूँ, जल्दी से ले लो। चलो शाबाश, चलिए ओके। देखिए अब धीरे धीरे आपका क्वेश्चन का लेवल बढ़ेगा, घबराइएगा नहीं, स्टेप बाय स्टेप चलेंगे, आंसर आ जाएगा, ठीक है।
इसको पहले ब्रैकेट ओपन करते हैं, वेरिएबल एक साइड नंबर एक साइड सॉल्व करते हैं। ये हो जाएगा आपका थ्री एक्स प्लस टू को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा टू एक्स, फिर टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा फोर। जहां पर माइनस आएगा वहीं पे मैं प्लस माइनस का कॉन्सेप्ट बताता हूँ, ठीक है। ऐसे तो सबको पता है कि प्लस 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 ही रहता है, इस वजह से यहाँ भी प्लस लगा, यहाँ भी प्लस लगाया, ठीक है। इज इक्वल टू ट्वेंटी। अब देखो ब्रैकेट के बाहर माइनस है ना, अंदर जो भी साइन है टू एक्स और फाइव का, जब बाहर आएगा तो बदल जाएगा। क्यों बदल जाएगा? क्योंकि ब्रैकेट के बाहर माइनस लगा है। टू एक्स ब्रैकेट के अंदर प्लस में है, बाहर आएगा माइनस में हो जाएगा। फाइव ब्रैकेट के अंदर माइनस में है, बाहर आएगा प्लस में हो जाएगा। क्लियर है अच्छे से? ओके। अब देखो इस चीज़ को इधर शिफ्ट कर दोगे, माइनस टू एक्स को इधर और प्लस फोर को इधर शिफ्ट कर दोगे, देखो क्या आएगा। ये हो जाएगा आपका three x plus two x, minus two x को इधर शिफ्ट करोगे तो ये भी हो जाएगा plus two x is equal to twenty plus five, twenty plus five और प्लस फोर, ठीक है ना। अब देखो थ्री फाइव ज़ा कितना हो जाएगा, सॉरी थ्री और टू फाइव, फाइव और टू सेवन, तो ये हो जाएगा सेवन एक्स। ट्वेंटी में फाइव जोड़ेंगे तो हो जाएगा ट्वेंटी फाइव और प्लस फोर करेंगे तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी नाइन हो जाएगा। क्लियर है अच्छे से? ओके। अच्छा, इसके बाद समझिएगा बेटा, एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये जाएगा आपका ट्वेंटी नाइन अपॉन में सेवन। ओके, स्टूडेंट देखिएगा, आप समझ तो गए होंगे, आप मुझसे आगे ही चलते हैं, ठीक है। प्लस फोर को जब इधर शिफ्ट करेंगे तो ये माइनस फोर होगा ना। आप दिमागदार हैं, मैं जानता ही हूँ, ठीक है, उसमें घबराने वाली बात नहीं है। देखो ट्वेंटी में फाइव प्लस करेंगे तो आएगा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव में से फोर माइनस करेंगे तो आंसर कितना आएगा, ट्वेंटी वन आएगा, ठीक है। और यहाँ पे आप ट्वेंटी वन लिखोगे, सेवन वन जा सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, थ्री आ गई ना। आप समझदार हो, मैं पहले ही जानता हूँ, मुझे घबराने वाली बात ही नहीं है, ठीक है। वेरीफाई कर देंगे, देखो कैसे करेंगे, समझना मत थोड़ा सा। एल एच एस और यहाँ पे क्या लिखेंगे, आर एच एस लिखेंगे, घबराने वाली बात नहीं है। देखो बेटा क्या लिखा है, थ्री एक्स हो जाएगा थ्री इंटू एक्स की जगह पे थ्री पुट करेंगे क्योंकि एक्स की वैल्यू थ्री आई है, प्लस टू ब्रैकेट में एक्स प्लस टू लिखा है तो एक्स की जगह पे थ्री पुट कर देंगे तो हो जाएगा three plus two, three three ज़ा नाइन प्लस थ्री और टू प्लस करेंगे तो आएगा फाइव, फाइव को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा टेन, नाइन और टेन मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा नाइनटीन। क्लियर है? वही चीज़ आर एच एस में भी करेंगे। आर एच एस में क्या करेंगे, twenty minus two into x की जगह पे क्या पुट करेंगे, थ्री पुट करेंगे, पुट कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद हो जाएगा माइनस फाइव, जाएगा ट्वेंटी माइनस टू थ्री जा सिक्स माइनस फाइव, सिक्स में से फाइव माइनस करेंगे आंसर आएगा one, twenty minus one answer कितना आ जाएगा, नाइनटीन आ जाएगा। एल एच एस और आर एच एस की वैल्यू, एक मिनट बेटा, एल एच एस और आर एच एस की वैल्यू बराबर है तो नीचे क्या लिखोगे, बड़ा सा लिख दोगे हेंस वेरीफाइड, आपने इसको वेरीफाई कर दिया। आपको आंसर वेरीफाई करना था ना, आपने वेरीफाई कर दिया पुट करके, ठीक है। इलेवेंथ वाला देखो, थर्टीन को वाई से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा थर्टीन वाई, थर्टीन को माइनस फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा minus fifty two, minus three को वाई से करेंगे तो हो जाएगा minus three y, minus three को माइनस नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा प्लस ट्वेंटी सेवन, ठीक है। माइनस फाइव को वाई से करेंगे तो हो जाएगा minus five y, minus five को फोर से करेंगे तो हो जाएगा minus twenty is equal to zero. Clear है अच्छे से? ये आपका थर्टीन वाई दिया है, ये आपका माइनस थ्री वाई, ये आपका माइनस फाइव वाई, तो जाएगा thirteen y minus three y minus five, answer कितना आएगा, माइनस एट वाई। क्लियर है? इसके बाद समझिएगा बेटा अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। माइनस फिफ्टी टू को इधर शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा प्लस फिफ्टी टू, ठीक है। माइनस ट्वेंटी को इधर शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा प्लस ट्वेंटी, अब प्लस ट्वेंटी सेवन को तो इधर शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा माइनस ट्वेंटी सेवन, ठीक है।
थर्टीन वाई में से एट वाई माइनस करेंगे तो आएगा फाइव वाई, ठीक है। अब देखो इन दोनों को प्लस करो क्योंकि दोनों प्लस में है बॉडमास के हिसाब से, ए एस बॉडमास आखिरी में ए एस, पहले एडिशन फिर सब्ट्रैक्शन, ठीक है। दोनों को ऐड कर दो, आंसर कितना आएगा? सेवेंटी टू आएगा। कितना आएगा? सेवेंटी टू आएगा। सेवेंटी टू में से आप ट्वेंटी सेवन माइनस कर लोगे, आंसर कितना आएगा? ठीक है, फोर्टी फाइव आएगा। माइनस तो कर लोगे ना, ये माइनस करना भी बताऊं। Y की वैल्यू यहाँ कितनी आ जाएगी? फाइव जो है फोर्टी फाइव के अपॉन में शिफ्ट हो जाएगा ऐसे, फिर फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव। वाई की वैल्यू कितनी आ गई? नाइन अपॉन में वन, यानी डायरेक्ट आप नाइन लिख दोगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। क्लियर है ना? अच्छा, इसके बाद समझना, अब आप आर एच एस और एल एच एस और आर एच एस सॉल्व कर लोगे। बेसिकली आपको एल एच एस ही सॉल्व करना है क्योंकि आर एच एस में तो जीरो दिया है। सॉल्व कर लीजिए, चलिए एल एच एस, ठीक है, समझिएगा बेटा। थर्टीन वाई की जगह क्या पुट करेंगे? नाइन पुट करेंगे तो हो जाएगा नाइन माइनस फोर, हो जाएगा माइनस थ्री। फिर आप y की जगह क्या पुट करेंगे? नाइन पुट करेंगे तो हो जाएगा नाइन माइनस नाइन, फिर माइनस फाइव। Y की जगह क्या पुट करेंगे? नाइन पुट करेंगे तो हो जाएगा nine plus four, thirteen. Bracket में क्या रहेगा? नाइन में से फोर माइनस करेंगे आ जाएगा फाइव माइनस थ्री। नाइन में से नाइन माइनस करेंगे तो आएगा zero minus five, nine plus four करेंगे तो हो जाएगा थर्टीन, ठीक है। माइनस थ्री को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तो जीरो आ जाएगा, खत्म बात। थर्टीन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा सिक्सटी फाइव, माइनस जीरो आ जाएगा, माइनस फाइव को थर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा sixty five, plus sixty five minus sixty five, खत्म आउट, खत्म हो गया। आंसर कितना आएगा? जीरो आएगा। माइनस जीरो लिखने का कोई मतलब ही नहीं है, तो आंसर क्या आएगा? जीरो आएगा ना, क्योंकि zero can not be positive और negative, zero it's only zero. Zero आपका सिर्फ जीरो है, वो प्लस और माइनस में नहीं हो सकता, तो आंसर कितना आ गया? जीरो आ गया। एल एच एस जीरो है, आर एच एस आपको जीरो गिवन था, आप यहाँ पे क्या लिखोगे? हेंस वेरीफाइड। क्लियर है बेटा अच्छे से? ट्वेल्थ वाला देखो, ठीक है, थ्री एम माइनस टेन है, इसके अपॉन में वन कर दोगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो जाएगा two m plus five three, ये हो जाएगा three m minus ten. One को टू एम से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा टू एम, वन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा फाइव, थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा नाइन एम, साथ में एम भी तो है ना, तो नाइन एम हो जाएगा। थ्री को माइनस टेन से करेंगे तो हो जाएगा माइनस थर्टी। समझ में आया कि नहीं आया बेटा अच्छे से? अब देखो टू एम को इधर शिफ्ट करोगे, ठीक है, और माइनस थर्टी को इधर शिफ्ट कर दोगे तो देखो फाइव माइनस थर्टी इधर आएगा तो प्लस थर्टी हो जाएगा, is equal to nine m. Plus two m को इधर शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा माइनस टू एम, ठीक है। फाइव और थर्टी फाइव हो जाए, फाइव और थर्टी मिलके हो जाएगा थर्टी फाइव, नाइन एम में से टू एम माइनस करेंगे तो हो जाएगा सेवन एम, सेवन जो है आपका थर्टी फाइव के अपॉन में आ जाएगा। इसको मैं सीधा करके लिख देता हूँ, ठीक है? सीधा कर, सीधे करके लिखने का मतलब है किस तरीके से? थर्टी फाइव अपॉन में सेवन, सेवन वन जा सेवन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। तो एम की वैल्यू कितनी आ गई? फाइव अपॉन में वन। अपॉन में वन लिखने का कोई मतलब नहीं है, तो एम की डायरेक्ट वैल्यू आप क्या लिख सकते हो? फाइव लिख सकते हो। क्लियर है ना अच्छे से? ओके, अब देखो इसके बाद आप एल एच एस और आर एच एस दोनों साइड सॉल्व कर लोगे, आंसर आ जाएगा। देखो कैसे आएगा, एल एच एस यहाँ पे लिखो, यहाँ पे आर एच एस लिखो, देखो कैसे नहीं आता है, आराम से आएगा, घबराने वाली कोई बात नहीं है। ओके बेटा, देखो क्या लिखा है, two m plus five upon में थ्री, तो टू इंटू एम की जगह फाइव प्लस थ्री अपॉन में थ्री, फाइव टू ज़ा टेन, टेन प्लस थ्री कितना हो जाएगा थर्टीन, तो ये आ गया थर्टीन अपॉन में three, three m minus ten upon में वन, ठीक है। एम की जगह क्या पुट करेंगे बेटा, एम की जगह क्या पुट करेंगे, एम की जगह पुट करेंगे आप फाइव, ठीक है ना। एक मिनट बेटा, यहाँ थ्री नहीं है बेटा, यहाँ प्लस फाइव दिखा था ना, वही चीज़ अभी गलती हो जाती। इसको आप फाइव कर लो तो टू फाइव ज़ा टेन और प्लस करेंगे तो कितना आएगा, फिफ्टीन आएगा ना। टू फाइव ज़ा टेन और प्लस फाइव करेंगे तो फिफ्टीन आएगा, फिफ्टीन अपॉन में थ्री, फिर थ्री वन जा थ्री फाइव जा हो जाएगा, तो आंसर कितना आएगा फाइव अपॉन में वन यानी कि फाइव। अब देखो थ्री एम माइनस टेन है, अपॉन में वन लिखो चाहे ना लिखो, बात एक है। एम की जगह क्या पुट करेंगे, फाइव पुट करेंगे और माइनस टेन अपॉन में वन लिखना चाहो तो लिख दो, ना लिखना चाहो ना लिखो, ये आपके ऊपर है। वो तो मैंने अपनी तरफ से लगाया था ना, क्वेश्चन में तो दिया नहीं था। थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फिफ्टीन में से टेन माइनस करेंगे तो आंसर आएगा फाइव। एल एच एस और आर एच एस बराबर है, तो आप यहाँ नीचे क्या लिखोगे, हेंस हेंस वेरीफाइड। क्लियर है बेटा अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, समझेंगे थोड़ा सा। ओके बेटा, देखिए ये थोड़ा और बड़ा क्वेश्चन है लेकिन आसान है, बहुत टफ नहीं है, देखिएगा कैसे। ठीक है, थ्री सिक्स को थ्री एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा एट्टीन एक्स, फिर सिक्स को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा ट्वेल्व, माइनस फाइव को सिक्स एक्स से करेंगे तो हो जाएगा माइनस थर्टी एक्स, फिर माइनस फाइव को माइनस वन से करेंगे तो हो जाएगा plus five is equal to three को एक्स से करेंगे तो हो जाएगा थ्री एक्स, थ्री को माइनस एट से करेंगे तो हो जाएगा minus twenty four, minus five को सेवन एक्स से करेंगे तो हो जाएगा minus thirty five x, minus five को माइनस सिक्स से करेंगे तो हो जाएगा प्लस थर्टी और प्लस नाइन एक्स।
क्लियर है? समझ में आया? अच्छे से आप समझिएगा, समझना बेटा अच्छे से, ठीक है। Eighteen x minus thirty x, क्या एटीन में से थर्टी को माइनस कर सकते हैं? सर पगला गए हैं क्या? नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल सही। तो कैसे करेंगे? थर्टी में से एटीन को ही माइनस करेंगे, लेकिन साइन बस माइनस का लगा देंगे, बस हो जाएगा, ठीक है। थर्टी में से एटीन माइनस करेंगे आएगा ट्वेल्व एक्स, लेकिन साइन किसका लगेगा? माइनस का। ट्वेल्व में फाइव जोड़ेंगे तो सेवनटीन ही आएगा, चाहे जिस तरीके से करो, ठीक है। यहाँ पे देखो, ये देखो समझना, थ्री एक्स और नाइन एक्स को प्लस करेंगे, आंसर कितना आएगा? Twelve x. Twelve x plus में रहेगा, माइनस में क्या रहेगा? माइनस थर्टी फाइव एक्स, ठीक है ना। तो जाहिर सी बात है बड़ी गिनती में से हम छोटी गिनती ही माइनस करेंगे। ट्वेल्व एक्स प्लस में है, थर्टी फाइव एक्स माइनस में है, माइनस प्लस माइनस हो जाएगा। थर्टी फाइव में से ट्वेल्व को माइनस करेंगे, आंसर कितना आएगा? ट्वेंटी थ्री। जो ट्वेंटी थ्री आ तो गया है, लेकिन इसका साइन क्या रहेगा बेटा? साइन तो माइनस में ही रहेगा, क्योंकि थर्टी फाइव और ये जो दोनों प्लस होने के बाद ट्वेल्व बनेंगे, ट्वेल्व प्लस में रहेगा, थर्टी फाइव माइनस में रहेगा। बड़ा तो आपका थर्टी फाइव है, अगर ये माइनस में है तो जो आंसर है ये भी किसमें होगा? माइनस में होगा, ठीक है। Minus twenty four plus thirty, तो माइनस प्लस माइनस थर्टी में से ट्वेंटी फोर को माइनस करेंगे तो आंसर आएगा सिक्स, वो भी प्लस में। क्लियर है? <clears throat> अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है? बात है तो बता दो, क्लियर है ना? अब इसके बाद समझना बेटा, समझना बेटा, ठीक है, अच्छे से देखो। माइनस जो ट्वेंटी थ्री आया आपको उसको इधर भेज दो, तो हो जाएगा माइनस ट्वेल्व एक्स, ठीक है, प्लस ट्वेंटी थ्री एक्स, और जो प्लस सेवनटीन है उसको इधर भेज दो, तो हो जाएगा plus six minus seventeen, minus plus minus twenty three x में से ट्वेल्व एक्स को माइनस करोगे, कितना बचेगा? इलेवन एक्स बचेगा। साइन किसका रहेगा? सर साइन तो पॉजिटिव ही रहेगा, क्योंकि ट्वेंटी थ्री बड़ा है ट्वेल्व से, वो प्लस में है, तो जो आपका इलेवन एक्स आंसर आया है ये भी प्लस में रहेगा। अच्छा चलिए ठीक है। सिक्स माइनस सेवनटीन, या तो ऐसे देख लो, प्लस माइनस माइनस सेवनटीन में से सिक्स को माइनस करेंगे आंसर आएगा इलेवन, साइन रहेगा बड़ी गिनती का, सिक्स और सेवनटीन में बड़ी गिनती कौन है? सेवनटीन है, वो माइनस में है तो ये भी माइनस में हो जाएगा। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? माइनस इलेवन अपॉन में eleven, eleven seven eleven cancel out हो जाएगा, आंसर कितना आएगा एक्स की वैल्यू? एक्स की वैल्यू आ जाएगी आपकी माइनस वन, ठीक है। अब जब एक्स की वैल्यू माइनस वन आ गई है तो इसको यहाँ अप्लाई करेंगे, यहाँ अप्लाई करेंगे, L H S R H S बराबर दिखाएंगे, आप वेरीफाई कर लेंगे। क्लियर है ना? चलिए कर लेते हैं। देखो कैसे करोगे।
सिक्स लिखा, ठीक है, फिर थ्री इंटू माइनस वन लिखेंगे, फिर प्लस टू लिखेंगे, फिर माइनस फाइव लिखेंगे, सिक्स इंटू माइनस वन लिखेंगे, फिर माइनस वन लिखेंगे। देखो थ्री को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा माइनस थ्री, लिख देता हूँ, ठीक है, six minus three plus two minus five. Six को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा माइनस सिक्स, यहाँ पे minus one, minus three plus two, answer कितना आएगा, माइनस वन आएगा ना, माइनस प्लस माइनस, थ्री में से टू जाएगा बचेगा वन, साइन लगेगा बड़ी गिनती का, थ्री आपकी बड़ी है तो माइनस वन हो जाएगा। तो यहाँ पे होगा six minus one minus five, minus six minus one, minus minus plus, six और वन को प्लस कर दोगे तो हो जाएगा सेवन, साइन लगेगा बड़ी गिनती का, सिक्स और वन में बड़ी गिनती कौन है, सिक्स है तो माइनस लगा देंगे। सिक्स को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा माइनस सिक्स, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, फाइव का माइनस और सेवन का माइनस प्लस हो जाएगा, फाइव को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा thirty five. Again minus plus minus, thirty five में से सिक्स को माइनस कर देंगे, आंसर आएगा ट्वेंटी नाइन। साइन किसका लगेगा, बड़ी गिनती का, बड़ी गिनती प्लस में है, प्लस हम आमतौर पे नहीं लगाते इस वजह से नहीं लगाएंगे, माइनस लेकिन लगाना पड़ता है, ठीक है ना। L H S, L H S कितना आ गया, ट्वेंटी नाइन आ गया। उसी तरीके से आर एच एस भी सॉल्व कर लेंगे, चलिए कर लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके, देखिए क्या आएगा, आर एच एस कितना दिया था, थ्री एक्स माइनस एट, यहाँ पे दिया था ना एक्स माइनस एट, एक्स की जगह पे माइनस वन माइनस एट लिखेंगे, फिर minus five, seven into minus one minus six, फिर plus nine into minus one, minus one minus eight आ जाएगा माइनस नाइन, माइनस नाइन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा माइनस ट्वेंटी सेवन, ठीक है ना। इसके बाद समझना माइनस फाइव, सेवन को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा माइनस सेवन, माइनस सेवन और माइनस सिक्स मिलकर कितना हो जाएगा, माइनस थर्टीन हो जाएगा, ठीक है। और नाइन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन से तो हो जाएगा माइनस नाइन, ठीक है ना। इसके बाद समझना minus twenty seven minus nine दोनों को प्लस कर दोगे, साइन माइनस का लगाओगे, आंसर कितना आएगा, थर्टी सिक्स आएगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, फाइव का माइनस थर्टीन का माइनस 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 प्लस हो जाएगा, फाइव थर्टीन या थर्टीन फाइव जा कह सकते हो, सिक्सटी फाइव आएगा। अगेन देखो minus plus minus, sixty five में थर्टी सिक्स माइनस करेंगे, आंसर आएगा ट्वेंटी नाइन। साइन किसका लगेगा, बड़ी गिनती का, बड़ी गिनती सिक्सटी फाइव है, प्लस है तो हम प्लस हम आमतौर पर नहीं लगाते, इस वजह से नहीं लगाएंगे। L H S R H S दोनों की वैल्यू सेम आ गई ना, तो आप नीचे क्या लिखोगे, हेंस वेरीफाइड।
क्लियर है? अच्छे से? फोर्टीन वाला देखो, बहुत आसान क्वेश्चन है, ठीक है? देखो t two t plus five bracket के अंदर है, बाहर माइनस लगा है। तो जब ब्रैकेट के बाहर आएगा तो अपना साइन चेंज कर देगा। टू टी ब्रैकेट के अंदर प्लस में है, बाहर आएगा माइनस में हो जाएगा। फाइव प्लस में है, बाहर आएगा माइनस में हो जाएगा। ठीक है? माइनस फाइव प्लस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फाइव आ जाएगा। माइनस फाइव माइनस टू से करेंगे तो हो जाएगा प्लस टेन और साथ में t is equal to two को थ्री से करेंगे तो हो जाएगा सिक्स, टू को फोर से करेंगे तो हो जाएगा एट और साथ में टी। माइनस थ्री को टी से करेंगे तो हो जाएगा minus three t, minus three को माइनस फोर से करेंगे तो हो जाएगा प्लस ट्वेल्व। क्लियर है? अब इसके बाद समझना अच्छे से, ठीक है? देखो, ये टी और टेन टी को प्लस कर दोगे आंसर आएगा इलेवन टी। इलेवन टी में से टू टी क्या करोगे? माइनस कर दोगे तो आंसर आएगा नाइन टी, ठीक है? जैसे करता हूँ चलना वैसे ही करो, गलती नहीं होगी। माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, फाइव फाइव को प्लस करोगे आंसर आएगा टेन, साइन लग जाएगा माइनस का क्योंकि भैया दोनों माइनस में है, ठीक है? अच्छा, सिक्स प्लस ट्वेल्व आंसर कितना आएगा? एट्टीन आएगा। एट टी में से थ्री टी माइनस कर दोगे आंसर आएगा फाइव टी। साइन प्लस का क्यों लगाया पता है ना, क्योंकि भैया इन दोनों में से बड़ा एट है, उसके आगे प्लस लगाए तो उसके आगे भी प्लस लगा देंगे, ठीक है ना। चलो इसके बाद समझना, माइनस टेन को इधर शिफ्ट करेंगे, फाइव को इधर ले आएंगे, तो हो जाएगा ten t minus five t is equal to, ठीक है, एट्टीन प्लस टेन को इधर शिफ्ट कर दोगे। क्लियर है अच्छे से? कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, बात है तो बताओ। नाइन टी में से फाइव टी माइनस करेंगे तो हो जाएगा फोर टी, एटीन में टेन प्लस करेंगे तो हो जाएगा ट्वेंटी एट। टी की वैल्यू कितनी आ गई? ट्वेंटी एट अपॉन में फोर, तो फोर वन ज़ा फोर सेवन ज़ा, ठीक है। तो टी की वैल्यू कितनी आ गई? Seven upon one. Seven upon one का हो या सेवन का हो बात सेम है, तो टी की वैल्यू सेवन आ गई, ठीक है। सॉल्व कर लेंगे L H S R H S के लिए अलग अलग हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एल एच एस यहाँ लिखेंगे, आर एच एस यहाँ लिखेंगे, आराम से आपका वेरीफाई हो जाएगा, ठीक है। देखो कैसे होगा, देखो टी की जगह पे क्या पुट करेंगे, सेवन पुट करेंगे, तो हो जाएगा seven minus two into seven plus five, ठीक है, फिर minus five one minus two into seven. बस जहाँ जहाँ पर टी था यहाँ पे वहाँ वहाँ पे सेवन पुट कर दिया है। सेवन माइनस टू सेवन ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन प्लस फाइव हो जाएगा नाइनटीन, ठीक है। जब देखो समझना, माइनस टू को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे आंसर आएगा माइनस फोर्टीन, वन माइनस फोर्टीन आंसर कितना आएगा? माइनस थर्टीन तो हो जाएगा माइनस फाइव और माइनस थर्टीन। समझ में आएगी नहीं? एक बार फिर से देख लो। टू को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा फोर्टीन, वन माइनस फोर्टीन होगा, वन में से फोर्टीन माइनस होगा नहीं तो फोर्टीन में से वन ही माइनस करेंगे, साइन माइनस का लगा देंगे, ठीक है ना। अच्छा, सेवन माइनस नाइनटीन, फाइव का माइनस थर्टीन का माइनस, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो हो जाएगा सिक्सटी फाइव, थर्टीन फाइव से सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव में सेवन जोड़ेंगे, आंसर कितना आएगा बेटा? सेवेंटी टू, ठीक है ना, कितना आएगा? सेवेंटी टू। सेवेंटी टू में से आप क्या करोगे? नाइनटीन को माइनस कर दोगे। अच्छा, कुछ बच्चे सोचेंगे सर सेवेंटी टू में से नाइनटीन माइनस कैसे किया जाए, तो मैं कहूँगा बेटा बीस माइनस कर, सेवेंटी टू में से कितना आएगा? फिफ्टी टू आएगा ना, फिर एक प्लस कर दे क्योंकि नाइनटीन ही माइनस करना था, तो आंसर कितना आ जाएगा? फिफ्टी थ्री आ जाएगा। समझ में आया? थोड़ा बहुत दिमाग में घुसा या नहीं घुसा ये बताओ पहले, ठीक है ना। अब यही सेम चीज़ आर एच एस में भी अप्लाई कर दो, टी की जगह पर सेवन पुट कर देंगे, चलिए करते हैं, हो जाएगा two three plus four into seven minus three, ठीक है, टी की जगह पर सेवन माइनस फोर। अब देखो सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट में थ्री जोड़ेंगे तो आंसर कितना आएगा? थर्टी वन, यानी टू थर्टी वन, ठीक है। बीच में इंटू का साइन है, लगा नहीं रहा हूं लेकिन बता चुका हूं कई बार कि इंटू का ही साइन होता है ब्रैकेट और नंबर के बीच में। अब देखो माइनस थ्री, सेवन में से थ्री माइनस करेंगे आंसर कितना आएगा? सेवन में से फोर माइनस करेंगे, थ्री नहीं बेटा, मैं तो डायरेक्ट आंसर ही बोल देता हूँ, पता नहीं क्या है। सेवन में से फोर माइनस करेंगे आंसर कितना आएगा? थ्री आएगा। टू को थर्टी वन से मल्टीप्लाई करेंगे आएगा सिक्सटी टू, माइनस थ्री को थ्री से करेंगे तो आएगा नाइन, सिक्सटी टू में से नाइन माइनस करेंगे आंसर कितना आएगा? फिफ्टी थ्री आ जाएगा बेटा। क्लियर है? एल एच एस और आर एच एस बराबर है तो आप नीचे क्या लिखोगे? हेंस, हेंस वेरीफाइड। क्लियर है या नहीं बेटा? अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है? ओके, चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, समझना थोड़ा सा। चलिए बेटा, और आसान क्वेश्चन है, देखने में टफ लग रहा है लेकिन है ये आसान, ठीक है। देखो कैसे होगा, पहले तो आप इसको इधर शिफ्ट कर दोगे तो हो जाएगा two x minus three, three upon eight x right hand side में प्लस में है, इसके आगे कोई साइन नहीं तो बाय डिफॉल्ट प्लस का होगा। इधर शिफ्ट करेंगे लेफ्ट हैंड साइड में तो माइनस का हो जाएगा, is equal to seven upon में ट्वेल्व। थ्री और एट का एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा बेटा? ट्वेंटी फोर आएगा, ठीक है। अच्छा ऐसे भी कर सकते हो, ये दोनों आपस में को प्राइम है, को प्राइम वाली तो ट्रिक बताई है, पहले चेक कर लोगे क्या को प्राइम है या नहीं। को प्राइम हो गया तो सोने पे सुहागा, फिर आपको मेहनत करनी ही नहीं है। थ्री और एट का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन होगा, यानी थ्री और एट को जो नंबर डिवाइड करेगा वो सिर्फ आपका वन है, इकट्ठा दोनों को एक साथ। और जब को प्राइम हो गया तो कैसे करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, एट को टू से करेंगे तो हो जाएगा सिक्सटीन, सात में एक्स माइनस थ्री को थ्री से करेंगे तो हो जाएगा नाइन, सात में एक्स, और थ्री एट से twenty four is equal to seven upon में ट्वेल्व।
सिक्सटीन में से नाइन माइनस करेंगे तो हो जाएगा सेवन एक्स अपॉन में twenty four is equal to seven upon में ट्वेल्व। क्लियर है? ट्वेंटी फोर को इधर भेजोगे, सेवन को नीचे ले आओगे तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? Seven into twenty four upon में twelve into seven. Seven one जा सेवन वन जा कैंसिल आउट हो गया, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा twenty four. One one one, इसका कोई महत्व है? कुछ नहीं है, डायरेक्ट टू बचेगा, आंसर कितना आ गया एक्स की वैल्यू? टू आ जाएगी। क्लियर है? अब जब एक्स की वैल्यू टू आ ही गई है बेटा तो इसको हम लगे हाथ वेरीफाई भी कर लेते हैं। चलो कर लेते हैं, देखो क्या आएगा। L H S left hand side क्या लिखा है? टू अपॉन थ्री और साथ में एक्स, एक्स की वैल्यू टू आई है, मल्टीप्लाई कर दो, आंसर कितना आ जाएगा इसका? फोर अपॉन में थ्री तो आएगा ना। अब आप आर एच एस निकाल लो, आर एच एस वेरीफाई कर लो लगे हाथ। क्लियर है? देखो क्या आएगा, हो जाएगा थ्री अपॉन में एट इंटू टू, क्योंकि एक्स की जगह पे टू पुट करेंगे और प्लस सेवन अपॉन में ट्वेल्व। क्लियर है? टू वन ज़ा टू फोर ज़ा, आंसर कितना आया? Three upon four plus seven upon में ट्वेल्व। फोर और ट्वेल्व का एलसीएम ले लोगे, चाहे यहाँ पे ले लो चाहे आगे ले लो, यहीं पे ले लेता हूँ। ट्वेल्व को फोर से डिवाइड करोगे आंसर आएगा थ्री, थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करो, करोगे आंसर आएगा नाइन। ट्वेल्व को ट्वेल्व से डिवाइड कराएँगे आंसर आएगा वन, वन को उठा के सेवन से मल्टीप्लाई कराएँगे तो आंसर आएगा सेवन। नाइन प्लस सेवन कितना हो जाएगा? सिक्सटीन अपॉन में ट्वेल्व। फोर की टेबल आती है ना, दोनों नंबर जाता है, डिवाइड कर दो, फोर फोर जा और फोर थ्री जा, आंसर कितना आ गया? फोर अपॉन में थ्री। तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे? एल एच एस और आर एच एस बराबर आ गया ना दोनों की वैल्यू, तो आप यहाँ पे लिख दोगे हेंस, हेंस वेरीफाइड। क्लियर है बेटा अच्छे से? चलो ये वाला करते हैं। देखो फाइव और सेवन आपस में बेटा को प्राइम है, यानी सिर्फ वन ही है जो इन दोनों को डिवाइड कर रहा है इकट्ठा। ठीक है, जब को प्राइम है तो बहुत आसान होगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। सेवन को थ्री से थ्री एक्स से कराएँगे तो हो जाएगा ट्वेंटी वन एक्स, फिर सेवन को माइनस वन से कराएँगे तो हो जाएगा माइनस सेवन। ठीक है, फिर फाइव को माइनस एक्स से कराएँगे तो हो जाएगा माइनस फाइव एक्स, फाइव और सेवन को मल्टीप्लाई करा देंगे तो हो जाएगा thirty five is equal to three. समझ में आया? डायरेक्ट करा रहा हूँ समझना, ठीक है। मैं आपको बहुत बेसिक लेवल पर नहीं लेके चल रहा हूँ, क्योंकि जब आप अभी से इस तरीके की करने की आदत डालोगे ना तो आगे कर पाओगे, ठीक है ना। अब समझना, ट्वेंटी वन एक्स में से फाइव एक्स को माइनस कर दो तो हो जाएगा सिक्सटीन एक्स, ठीक है, साथ में माइनस सेवन, ठीक है, is equal to thirty five जाके थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्लियर है? अच्छा अपॉन में वन भी है, लिखना चाहो तो लिख दो बेसिक लेवल के लिए, ठीक है? और जब वन को इधर उधर के इधर मल्टीप्लाई कराओगे तो यहाँ पे जो नंबर रहेगा वही तो रहेगा ना। चाहो तो इधर करा देना वन से मल्टीप्लाई, चलो आपके लिए, सिर्फ़ दिखाने के लिए, वैसे ना भी लिखते तो चलता, ठीक है? इसके बाद समझना, वन को वन से मल्टीप्लाई करोगे तो यही रहेगा, तो हो जाएगा sixteen x minus seven, five three जा फिफ्टीन, फिफ्टीन के फाइव कैरी लगा वन, थ्री थ्री से नाइन और वन टेन, माइनस सेवन को इधर भेजोगे तो हो जाएगा sixteen x is equal to one zero five plus seven. Answer कितना आ जाएगा? One zero twelve, one zero twelve नहीं, वन वन ट्वेल्व आएगा। सिक्सटीन की टेबल आनी चाहिए, बस आप इतनी मेहरबानी कर दीजिएगा मुझ पर। सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, सिक्सटीन सेवन जा एक सौ बारह, सेवन अपॉन वन यानी डायरेक्ट हम क्या लिख सकते हैं, एक्स की वैल्यू आपकी सेवन आ गई है। क्लियर है? अब जब सेवन आ गई उठा के पुट करो, आंसर आ जाएगा। चलो एल एच एस निकालते हैं, आर एच एस अपने आप आ जाएगा। थ्री एक्स की जगह पर सेवन पुट कर दो, माइनस वन अपॉन में फाइव, फिर माइनस सेवन अपॉन में सेवन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में से वन माइनस करेंगे आएगा ट्वेंटी, तो हो जाएगा ट्वेंटी अपॉन में फाइव माइनस सेवन से सेवन कैंसिल आउट करेंगे तो वन वन रहेगा, वन अपॉन में वन यानी पलट के वन ही आएगा आंसर, ठीक है। फाइव वन जा फाइव फोर जा, फोर अपॉन वन यानी कि फोर, फोर अपॉन वन कहने का मतलब क्या है, फोर लिखा है, और फोर में से वन माइनस करेंगे आंसर आ जाएगा three. L H S three है, R H S already three आ रहा है, आप यहाँ पे क्या लिखोगे, हेंस वेरीफाइड। क्लियर है बेटा अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है? बात है तो बता दो। ओके, सेवनटीन देखो, कुछ नहीं करना है आपको, बट टेन आगे इधर क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, उसके बाद ब्रैकेट ओपन करेंगे, टेन जाके इधर मल्टीप्लाई होगा टू एक्स माइनस थ्री से, हो गया आपका three up five x minus twelve. Ten को टू से करेंगे तो हो जाएगा ट्वेंटी साथ में एक्स, टेन को माइनस थ्री से करेंगे तो हो जाएगा माइनस थर्टी, थ्री को फाइव से करेंगे तो हो जाएगा फिफ्टीन साथ में एक्स, थ्री को माइनस ट्वेल्व से करेंगे तो हो जाएगा माइनस थर्टी सिक्स, फिफ्टीन को इधर करेंगे तो हो जाएगा twenty x minus fifteen x, ठीक है ना, ये हो जाएगा माइनस थर्टी सिक्स, इसको इधर शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा प्लस थर्टी, फिर twenty x minus fifteen x answer कितना आएगा, फाइव एक्स आ जाएगा। Minus thirty six plus thirty, minus plus minus thirty six में से थर्टी माइनस होगा, आंसर आएगा सिक्स, साइन लगेगा माइनस का। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस सिक्स अपॉन में फाइव। क्लियर है या नहीं है पहले ये बताओ। अब इसी वैल्यू को रख के वेरीफाई कर लेंगे, चलिए कर लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके देखो एक्स की जगह पे minus six upon five put करो यहाँ पे, जगह two into minus six upon five minus three, क्या आएगा देखो, टू को माइनस सिक्स से करेंगे तो हो जाएगा माइनस ट्वेल्व अपॉन में फाइव माइनस थ्री। फाइव जाके इधर क्रॉस मल्टीप्लाई होगा तो फाइव को जब माइनस थ्री से करोगे तो आंसर कितना आएगा, माइनस फिफ्टीन आएगा ना। Minus twelve minus fifteen upon में फाइव, माइनस माइनस प्लस बारह और पंद्रह को जोड़ दोगे आंसर आएगा ट्वेंटी सेवन, साइन लगेगा माइनस का, यहाँ पे आ जाएगा माइनस ट्वेंटी सेवन अपॉन में फाइव। एल एच एस की वैल्यू उसी तरीके से आर एच एस भी निकाल लो। आर एच एस क्या दिया है, थ्री अपॉन टेन दिया है, फाइव इंटू एक्स की जगह पे माइनस सिक्स अपॉन फाइव लिखेंगे, जिसका आंसर आया है माइनस ट्वेल्व कर देंगे। अब यहाँ देखो फाइव से फाइव कैंसिल आउट हो जाएगा, चाहे वन वन लिख लो, फाइव वन ज़ा फाइव वन ज़ा, ठीक है। अब देखो वन को माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस सिक्स आएगा, अपॉन में भी वन बचेगा, माइनस सिक्स अपॉन में वन, पलट के बेटा माइनस सिक्स ही तो मिलेगा ना आपको। इस समय आपको सिर्फ बेसिक है बताने के लिए कर रहा हूँ, या ना मैं फाइव से फाइव काटूँ फिर माइनस सिक्स माइनस ट्वेल्व को डायरेक्ट करूँ, लेकिन मैं आपको पूरा समझा के कर रहा हूँ। माइनस सिक्स माइनस ट्वेल्व करोगे आंसर कितना आएगा बताओ, कितना आएगा, माइनस एटीन नहीं आएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, छः और बारह को प्लस करोगे, सिक्स और ट्वेल्व को प्लस करोगे आंसर आएगा एटीन, लेकिन साइन लगेगा माइनस का क्योंकि दोनों माइनस में है, तो हो जाएगा थ्री अपॉन में टेन इंटू कितना हो जाएगा माइनस एटीन, टू से रिड्यूस कर दो, टू फाइव ज़ा टू नाइन ज़ा, फिर थ्री को माइनस नाइन से मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा माइनस ट्वेंटी सेवन अपान में फाइव बचा है, ठीक है। दोनों बराबर हो गए तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, हेंस हेंस वेरीफाइड। क्लियर है बेटा अच्छे से। स्टूडेंट अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस वीडियो को उन बच्चों तक जरूर पहुंचाएं जो कोचिंग को अफोर्ड नहीं कर सकते। Thank you.